वल्कम बैक टू माई योटिब चानल गाईस आज की वीडियो स्टार्ड करते हैं आज की वीडियो स्टमबर टू डिसंबर वाले मकड के क्यू कार्ड के उपर डिस्क्राइब आ कैफे देट यू लाइक वेर इस वाउफन यू गो देर वाई यू लाइक तो विज़िड दिस कैफे जैसे की रजे यह क्यू कार्ड है इसका सेंपल आंसर देखते हैं सेंपल आंसर देखने से पहले में आपको यह कहना चाहूंगी आप मेरेको टैलीग्रा कांट इमेजन माइ लाइफ जैसे की रजे यहां मैंने लिखाया है इन फास्ट पेस एरा सिबको पसंद है शूशलाइज करना एक दूश्रे के साथ और मैं अपनी लाइफ इमेजन ही कर सकता विदाओ ड्रिंक्स जैसे की रजे यहां ड्रिंक्स में टी कॉफी मैंने आगे यहां मैं बात करने जा रहा हूं एक वैलनोन कैफे है हमारी सीटी में जिसका नाम है नेशनल कॉफी शॉप इस अनौन आशनल कॉफी शॉप मोरोवर आइफ इस प्लेस तो बी नॉइसलेस जैसे की रजे मैं यह वाली प्लेस को अगरा मैं इस प्लेस को नॉइसलेस मानता क्योंकि यहां मैं अपना जो भी काम होता है मैं अपना सारा काम कर सकता हूं जैसे कॉलेज का वोग हो गया स्टड़ी कुछ भी अब बोल सकते हैं जैसे की रजे यह शोटा और काफी कोजी काफे है और वाकिंग डिस्टंस ही है मेरे गड़ से जैसे की रजे यहां मैंने लिखे है जो काफी ज्यादा शांती देखनों के मिलोगी जैसे की रजे श्पैशली अग्जाम में जैसे की जब मेरे अग्जाम होते मैं वहीं अपनी प्रेपरेशन करता हूं अब हम आगे देखते है रजे जो चीज में को इस काफे की पसंद है कि यह 24 गंटे उपन रहता है उनकी जो उफिचिल वेपसेड है वहां से भी हम फूर आईटम्स ओडर कर सकते हैं What leaves the most impression on me? जैसे कि रजे, जो चीज मेरे पर impression डालती है इस cafe के बारे में, जैसे कि वहाँ आपको complete silence देखने को मिलेगा, जैसे कि वहाँ आपको complete silence देखने को मिलेगा, और जो shop owner है, वो किसी परकार की music में interested नहीं है, जैसे कि रजे, वहाँ आपको कोई भी background music आप expect नहीं कर सकते, जब भी आप visit करेंगे, जैसे कि आगे वाँ लिख है, What leaves, is the complete silence in the cafe as the shop owner, thankfully is not interested in music of any kind, so no background music is expected when you visit, one bonus point is that the coffee, is that the coffee where, sorry, there is none, second to none, which caters to my uniqueness and taste, the food are really scrumptious, जैसे कि रजे, scrumptious का मतलब होताव tasty हो ना, जैसे कि रजे, यहाँ मैंने बोला है कि coffee के बारे में, जो यह वाली coffee यहाँ इस place में मिलती है, वो बहुत जादा unique taste की होती है, आगे हम देखते हैं, रजे, जैसे कि रजे, पिछले कुछ सालों में, इस कावे ने बहुत ज़ादा पॉपलर्टिय के यह, है because यह बहुत ज़दा hard work कर रहे हैं अपने cafe के लिए और मैं इस cafe अखीर में मैं यही चीज़ कहना चाहूंगा कि मैं को यह cafe बहुत ज़दा पसंद है और यह cafe एक special place hold करता है मेरे heart में और it is one of the best place to visit यह सबसे अच्छी place है अगर आपने विजट करना है दर्सी के रजे ऐसे मैंने sample हैं से prepare किया अगर आपको helpful लगा तो please मैं चानल को subscribe करना ना बुलेगा and thank you for watching